हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आप लोग हर नए आने वाले Korean Drama की एक्सप्लेनेशन देखना चाहते हैं तो आप मेरे सेकंड चैनल पर देख सकते हैं। सेकंड चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एपिसोड 33 के स्टार्ट में टियान रोंग आज भी फिर से एक सेमिनार में अच्छा घर कैसे खरीदते हैं पर लेक्चर देने के लिए आई होती है। वेनबिंग भी यहाँ पर मौजूद होता है कि इसको अपने एक दोस्त की कॉल आती है जो इसे मिलने के लिए बुलाता है। वेनबिंग अपने दोस्त से मिलने के लिए चला जाता है तो इसका दोस्त बताता है कि मुझे घर पसंद है, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि तुम और तुम्हारी बीवी मुझे ये घर खरीदने में मशवरा दो। वेनबिंग कहता है कि कोई मसला नहीं है, तो उसका दोस्त कहता है कि फिर इस वीक हम मिल रहे हैं। मुझे लिंदो के साथ बिजनेस ट्रिप से वापस आई होती है तो ये कहने लगती है कि आजकल हम लोग कुछ ज्यादा ही बिजनेस ट्रिप्स पर जा रहे हैं, मुझे लगता है कि हम लोग डेंडेलाइंस जो कि एक फूल का नाम है उसके बीज की तरह हो गए हैं। लिंदा कहने लगता है कि डेंडेलाइंस के जो बीज होते हैं वो बहुत आराम आराम से उड़ते हैं, जबकि हम तो बहुत तेजी से ट्रेवल कर रहे हैं। मुझे कहती है कि मुझे लगता है कि तुम आज तक इसीलिए सिंगल हो क्योंकि तुम्हें कुछ ज्यादा ही बातें बनानी आती हैं। लिंदा कहता है कि तुम गलत कह रही हो, उन्हें बस ये लगता है कि मैं बहुत ही ज्यादा फारिग हूँ। लिंदा जब टैक्सी लेने के लिए जाता है तो मुझे को मैसेज आता है कि आपका जिनलोंग बे वाला अपार्टमेंट का रेंटल कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने वाला है, क्या आप उसको रिन्यू करना चाहती हैं? मुझे टियानरोंग को कॉल करके कहती है कि मैं रेंट के लिए रूम ढूंढ रही हूँ, क्या तुम्हारे यूहू वाले अपार्टमेंट में कोई कमरा खाली है? टियानरोंग कहती है कि तुम्हारे लिए तो हमेशा ही खाली रहेगा, और कहने लगती है कि अपने आप को देखो, अगर तुमने मेरी बात मानकर अपनी जॉब न छोड़ी होती तो आज फिर से तुम्हें अपना पुराना लाइफस्टाइल नहीं अपनाना पड़ता। लेकिन मुझे फिर से इसकी डांट नहीं सुनना चाह रही होती तो ये कॉल बंद कर देती है। आज वेनबिंग और टियान रोंग वेनबिंग के दोस्त के साथ वो अपार्टमेंट देखने के लिए आए होते हैं जो ये खरीदना चाह रहा होता है। ये टियान रोंग से कहता है कि ये जगह सबवे स्टेशन से बहुत दूर है, इसलिए ये घर खरीदते हुए मैं थोड़ा सा हिचकिचा रहा हूँ। तो टियान रोंग कहती है कि अगर ये अपार्टमेंट सबवे के पास होते तो इसकी प्राइस भी ज्यादा होती। ये सुनने के बाद वेनबिंग का दोस्त उसको कहता है कि तुम्हारी बीवी तो इस काम में बहुत ही माहिर है, तुम बहुत लकी हो। वेनबिंग का दोस्त टियान रिंग और वेनबिंग को ये बिल्डिंग दिखाते हुए कहता है कि मेरे अंकल इंजीनियरिंग कॉन्ट्रैक्टर हैं और डेवलपर ने उनको यहाँ पर कुछ अपार्टमेंट्स दे दिए हैं। टियान रोंग कहती है कि कितने अपार्टमेंट्स, तो ये आदमी टियान रोंग को बिल्डिंग दिखाते हुए कहता है कि ये पूरा यूनिट ही मेरे अंकल का है। टियान रोंग कहती है कि मैं इस यूनिट में से एक अपार्टमेंट खरीदना चाहती हूँ। वेनबिंग का दोस्त पूछता है कि कौन सा अपार्टमेंट, तो टियान रोंग कहती है कि मैं ये सारे ही खरीदना चाहती हूँ। फिर जब ये दोनों वापस जा रहे होते हैं तो वेनबिंग टियान रोंग से कहता है कि हम ये सारा अपार्टमेंट्स का यूनिट कैसे खरीद सकते हैं। टियान रोंग कहती है कि ये यूनिट हम नहीं खरीद रहे हैं, अगर मैं अपने फैन क्लब में इस अपार्टमेंट के बारे में बात करूंगी तो बहुत सारे लोग ये अपार्टमेंट खरीदने के लिए आ जाएंगे, क्योंकि अब इस फील्ड में मेरी बात की अहमियत है और ऐसा करने से हम बहुत ज्यादा पैसे भी कमा सकते हैं। वेनबिंग टियान रोंग का आइडिया सुनकर बहुत खुश होता है और उसे कहता है कि तुम तो बहुत ही जीनियस हो। टियान रोंग कहती है कि अब हम काम बांट लेंगे, मैं क्लाइंट्स को हैंडल करूंगी और तुम फैंग के अंकल से बात करोगे ताकि वो हमें थोड़ा सा डिस्काउंट दे दें। वेनबिंग कहता है कि कोई मसला नहीं है और अब वेनबिंग फैंग के अंकल से बात करने के लिए आ गया होता है।
वैन बिंग फेंग के अंकल से कहता है कि लोगों की बीवियों को ब्रांडेड बैग्स खरीदना पसंद होता है, मेरी बीवी को घर खरीदना पसंद है। असल में इस पूरे यूनिट को खरीदने के बारे में मेरी और मेरी बीवी की बहुत लड़ाई हुई है। मैं तो ये नहीं खरीदना चाहता, लेकिन मेरी बीवी इस पूरे यूनिट को हर हाल में खरीदना चाहती है और अगर मैंने ये पूरा यूनिट खरीद लिया तो मेरी जिंदगी बिल्कुल पहले की तरह हो जाएगी। उस वक्त में तो मेरे पास बिल्कुल भी पैसे नहीं हुआ करते थे और मैं अक्सर फेंग से ही पैसे उधार ले लिया करता था। फेंग इसको तसल्ली देते हुए कहता है कि पुराना वक्त गुजर गया है अब। अंकल कहते हैं कि तुम्हारी अब इस बात से क्या मतलब है, क्या तुम मेरा यूनिट खरीद रहे हो या नहीं। वेनबिंग कहता है कि मैं आपका यूनिट खरीदना चाहता हूँ, लेकिन क्या आप मुझे थोड़ा सा डिस्काउंट दे सकते हैं। इसके अंकल कहते हैं कि अगर तुम ये पूरा यूनिट खरीद रहे हो तो मैं तुम्हें दस परसेंट डिस्काउंट दूंगा। वेनबिंग अंकल का शुक्रिया अदा करता है तो अंकल कहते हैं कि मुझे अपनी बात मुकम्मल करने दो, जब हम ये डील फाइनल कर लेंगे तो मैं तुम्हें दो परसेंट पैसे वापस कर दूंगा, क्योंकि तुम लड़के हो तो तुम्हारे हाथ में भी कुछ पैसे होने चाहिए। दूसरी तरफ टियन रोंग भी क्लाइंट्स को ये घर खरीदने के लिए मना रही होती है। साथ ही वेनबिंग की कॉल आ जाती है और ये टियन रोंग को बताता है हमें इस पूरे यूनिट को खरीदने के लिए बारह परसेंट डिस्काउंट मिल गया है। टियन रोंग कहती है कि ये तो बहुत ही अच्छा हो गया है। टियन रोंग कहती है कि तुम आज ही इनसे एक कॉन्ट्रैक्ट ले आओ और हम मुजियो से एक दफा ये कॉन्ट्रैक्ट आके कंफर्म करवा लें। वेनबिंग कहता है कि ठीक है। अब लिंदा और मुजियो अपने क्लाइंट से एक जगह पर मिलने के लिए आए होते हैं। इनकी क्लाइंट ये दोनों को बता रही होती है कि पहले इस जगह पर एक सोप फैक्ट्री थी, लेकिन फिर मैंने ये सारी जगह खरीद ली और मैं सारी जगह को एक आर्ट गैलरी बनाना चाहती हूँ। मैं बहुत से लैंडस्केप डिजाइनर से मिली हूँ, लेकिन तुम लोगों का काम सबसे अच्छा और डिफरेंट है। फिर लिंदा इसको अपने डिजाइन का प्लान दिखाने लगता है। लिंदा अपने क्लाइंट को बता रहा होता है कि यहाँ पर ये कौन से दरख्त और फूल लगाने वाला है। इनकी क्लाइंट को लिंदा को डिजाइन बहुत पसंद आता है और कहती है कि तुम लोग ये जगह अच्छे से देख लो आज और फिर हम बाद में कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेंगे। जब टियनरोंग और वेनबिंग घर पर होते हैं तो वेनबिंग टियनरोंग से कहता है कि तुम्हें ये सारे घर नहीं बेचने चाहिए क्योंकि घरों की कीमतें बढ़ रही हैं। टियनरोंग कहती है कि तुम जानते तो हो कि हम ये घर नहीं खरीद सकते हैं। तो वेनबिंग कहते हैं कि हम नहीं खरीद सकते, लेकिन डैड तो खरीद सकते हैं ना। टियनरोंग कहती है कि अब तुम बड़े हो गए हो और अपनी हर चीज के लिए तुम अपने डैड के पास नहीं जा सकते हो। वेनबिंग कहने लगता है कि जब तुमने पहले घर खरीदे थे तो तुम्हारे पास भी पैसे नहीं थे, लेकिन अब जब मैं घर खरीदना चाह रहा हूँ तो तुम मुझे ये कह रही हो कि हम ये घर अफोर्ड नहीं कर सकते। टियनरोंग कहती है कि तुम्हें तो घर खरीदना अच्छा नहीं लगता था, तो फिर अब तुम क्यों घर खरीदना चाह रहे हो? वेनबिंग कहते हैं क्योंकि मैं पैसा कमाना चाहता हूँ। टियनरोंग वेनबिंग से कहती है कि तुम्हें याद है कि तुमने मुझसे कहा था कि तुम्हें सिर्फ मेरे साथ अपनी एक फैमिली चाहिए जिंदगी गुजारने के लिए। अब मैं भी तुमसे यही कह रही हूँ कि मुझे सिर्फ तुम्हारा साथ चाहिए और कुछ नहीं। आज जब जॉय लैंडस्केप के सारे वर्कर काम कर रहे होते हैं तो लिंदा इनके पास आकर कहता है कि हम अपनी नर्सरी खरीदने वाले हैं। मुझे को यहाँ पर एक मैसेज रिसीव हुआ होता है जिसको देखकर ये दुखी दिखाई दे रही होती है। आज टियानोंग और वेनबिंग एक पार्टी पर आए होते हैं जहाँ पर बड़े बड़े रियल एस्टेट कंपनी के मालिक भी आए होते हैं। ये सभी लोग टियानोंग से तो बहुत अच्छे से बात कर रहे होते हैं, लेकिन वेनबिंग को देखते इनका रवैया बदल जाता है। वेनबिंग इस पार्टी पर बोर हो रहा होता है तो ये अपनी गाड़ी में वापस आकर बैठ जाता है और कैप और ग्लासेस लगाकर अपनी ही गाड़ी में टैक्सी की सर्विस देने लगता है। दो आदमी आकर बैठ जाते हैं जो कि बात कर रहे होते हैं कि टियान रोंग ने एक ही दफा में पूरा यूनिट खरीद लिया है। दूसरा आदमी कहता है कि मैं उसके हस्बैंड से भी मिला था जो कि लूजर दिखाई दे रहा था और अपने बारे में ये बात सुनकर वेनबिंग को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। वेनबिंग टियानरुंग को वापस लेने आता है तो टियानरुंग कहती है कि ये देखो, इन सब ने मुझे कितने सारे गिफ्ट दे दिए हैं। टियानरुंग बहुत खुशी से बता रही होती है कि इसको एक और सेमिनार में लेक्चर देने का मौका मिल गया, वो इसको बहुत ज्यादा पैसे दे रहे हैं। लेकिन वेनबिंग कोई जवाब नहीं दे रहा होता तो टियानरुंग कहती है कि तुम गुस्से में लग रहे हो। तो वेनबिंग कहते हैं कि कुछ नहीं, बस मैं थक गया हूँ। टियानरुंग कहती है कि तुम दो राइड्स के बाद ही थक गए हो, तुम तो यंग मास्टर हो ना। वेनबिंग कहते हैं कि मुझे यंग मास्टर नहीं कहो क्योंकि मैं तो सिर्फ एक लूजर हूँ। और गाड़ी की चाबी टियानरुंग को देता है कहता है कि तुम खुद ड्राइव करो। टियानरुंग कहती है कि मैं तो तुम्हारे जॉब ना होने पर तुम्हें कुछ नहीं कह रही हूँ, तुम्हारे डैड की तुम पर एहसान है, लेकिन मैंने तुम पर कोई एहसान नहीं किया। वेनबिंग कहता है कि तुम्हारा पूरी फैमिली पर ही एहसान है। ये कहकर टियानरुंग ने गाड़ी की चाबी जो उसकी पॉकेट में डाल दी होती है, ये गाड़ी पर रख कर चला जाता है। घर आने के बाद टियानरुंग वेनबिंग से बात करने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन ये कोई जवाब नहीं देता, जिस पर टियानरुंग को गुस्सा आ जाता है और ये इसका बिस्तर लाकर सोफे पर रख देती है और कहती है कि आज रात तुम यहीं सो जाना। टियानरुंग जब रात को उठती है तो ये देखती है कि वेनबिंग अभी भी काम कर रहा है, तो उसे कहने लगती है कि क्या तुम पागल हो गए हो, अभी तक काम क्यों कर रहे हो। तो वेनबिंग कहता है कि आज जो हम इतनी आराम से जिंदगी गुजार रहे हैं वो इसलिए है क्योंकि तुम और मेरे डैड बहुत मेहनत करते हो, इसीलिए अब मैं भी कुछ करना चाहता हूँ, लेकिन अब तुम मुझे आगे बढ़ने से रोक रही हो। टियानरुंग कहती है कि तुम कोई एक घर नहीं खरीद रहे बल्कि तुम पूरे यूनिट को खरीदने की बात कर रहे हो और ये बहुत ही रिस्की काम है। वेनबिंग टियानरुंग से कहता है कि जनरेशन तभी अमीर रहती हैं जब हम अपने आने वाले बच्चों के लिए काम करेंगे। मैं सारी उम्र अपने डैड के पैसों पर जिंदगी नहीं गुजार सकता हूँ, इसलिए अमीर रहने के लिए मुझे मेहनत करनी होगी। वेनबिंग अब टियानरोंग को सारा प्लान दिखाने लगता है और कहता है कि जिस जगह पर हम ये घर खरीदने वाले हैं वहाँ पर आने वाले साल में सबवे भी बन जाएगी और मॉल भी आ जाएंगे, तो ये जगह रहने के लिए बहुत अच्छी हो जाएगी और जैसा कि तुम जानती हो फिर इस जगह की कीमत भी ज्यादा हो जाएगी। हम इन सभी घरों के बैंक से लोन ले लेंगे। तो टियानरोंग कहते कि बाकी के पैसों का हम क्या करेंगे? तो वेनबिंग कहते कि बाकी के पैसे हम मेरे डैड से ले लेंगे। टियानरोंग कहते कि तुम्हारे डैड कभी भी तुम्हें पैसे नहीं देंगे। तो वेनबिंग कहते लेकिन वो तुम्हें जरूर दे देंगे। आज वेनबिंग अपने डैड से बात करने के लिए आता और उनसे पूछता है कि क्या आप मेरी मदद करेंगे? तो डैड कहते हैं कि नहीं। वेनबिंग कहते हैं कि आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? तो उसके डैड कहने लगते हैं कि तुम्हारे तो बच्चे भी नहीं हैं, तुम्हें इतने घरों की क्या जरूरत है और वैसे भी हमारे पास काफी घर हैं कि और घर खरीदने की जरूरत नहीं है। वेनबिंग अपने डैड को कहता है कि अगर मैं आपको सच बताऊं तो मैं ये घर खरीदना चाहता हूं। तो डैड कहते हैं कि अगर तुम ये पूरा यूनिट खरीदना चाह रहे हो तो ये बेवकूफी है। वेनबिंग अपने डैड से कहता है कि क्या आपको मेरे पर जरा भी भरोसा नहीं है? डैड कहते हैं कि मुझे तुम पर भरोसा है लेकिन मैं तुम्हें जानता हूँ इसीलिए मैं इनकार कर रहा हूँ। अब वेनबिंग अपने डैड से कहता है कि ठीक है, टियानरोंग घर खरीद रही है, ये इस पूरे यूनिट के खरीदने का प्लान पड़ा है, अगर आपको खरीदने का मन चाहे तो मुझे बता देना। ये कहकर वेनबिंग यहाँ से चला जाता है। टियानरोंग जब आज सुबह मुझे से मिलने के लिए आती तो कहती कि तुम तो बहुत थकी हुई लग रही हो। मुझे कहती है कि मैं आधे महीने के अंदर सोलह जगहों पर ट्रेवल किया है, तो फिर मैं कैसे थकी नहीं हो सकती हूँ।
टियानरोंग कहती है कि तुम्हें ही शौक था अपनी जॉब को चेंज करने का, तो मुझे कहती है कि मैं ये काम करके बहुत खुश हूँ। टियानरोंग इस पूरे यूनिट के खरीदने का जो कॉन्ट्रैक्ट होता है ये मुझे को लाकर दिखाती है। मुझे कहती है कि तुम फिर से घर खरीद रही हो, तो टियानरोंग कहती है कि घर नहीं, मैं पूरा यूनिट खरीद रही हूँ। ये बात सुनते ही मुझे बहुत चौंक जाती है और कहती है कि क्या तुम पागल हो गई हो? तो टियानरोंग कहती है कि पहले तुम ये कॉन्ट्रैक्ट पढ़ लो, बाद में मुझे कुछ कहना। मुझे कहती है कि ये काम बहुत ही रिस्की है, तुम लोगों के पास पूरे पैसे भी नहीं है। टियानरोंग कहती है कि वेनबिंग के डैड हमें कुछ पैसे देने के लिए तैयार हैं और बाकी के पैसे हम लोन से ले लेंगे। मुझे कहती है कि फिर भी ये कोई अच्छा सौदा तो नहीं है। तो टियानरोंग कहती है कि वेनबिंग पहली दफा कुछ करना चाह रहा है तो मुझे इस काम में उसको सपोर्ट करना होगा। मुझे कहती है कि ये काम करना बिल्कुल ऐसे है कि आप ड्रंक होकर गाड़ी चला रहे हो, आपको पता है कि आपके कंट्रोल में गाड़ी है लेकिन फिर भी आप खतरे में हैं। टियानरोंग कहती है कि तुम ये कॉन्ट्रैक्ट पढ़ लो, तो मुझे कहती है कि मुझे इसे तुम्हारे लिए दोबारा से लिखना होगा। टियानरोंग कहती है कि तुम बहुत थकी हुई हो, फिर भी तुम मेरे लिए रात जाकर इसको दोबारा से लिखोगी तो मैं तुम्हारे कंधों को मसाज दे देती हूँ। मुझे कहती है कि कुछ ही दिन बाद मुझे ये घर छोड़कर जाना पड़ेगा। तो टियानरोंग कहती है कि मैंने अपना अपार्टमेंट तुम्हारे लिए साफ करवा दिया है, इसीलिए तुम जब चाहे वहाँ पर शिफ्ट हो सकती हो। टियानरोंग इसको घर की चाबी दे देती है। तो मुझे कहती है कि मैं इस हफ्ते तुम्हारे घर पर शिफ्ट हो रही हूँ और तुम दोनों को मेरी मदद के लिए आना होगा। और आज मुजिया टियानरोंग के घर पे शिफ्ट हो गई होती है। जांग मुजिया को देखकर कहता है कि हम फिर से रूममेट्स बन गए हैं और मुजिया की मदद करने के लिए टियानरोंग और वेनबिंग भी यहाँ पर आए होते हैं। टियानरोंग मुझे से पूछती है कि क्या तुमने कॉन्ट्रैक्ट को फाइनलाइज कर दिया है? मुझे कहती है कि हाँ, और फिर ये टियानरोंग को ये कॉन्ट्रैक्ट भी पकड़ा देती है। मुझे कहती है लेकिन मैं तुम्हें एक बात फिर से याद करवाना चाहती हूँ कि ये पूरा यूनिट खरीदना बहुत ही रिस्की काम है। इसी मोमेंट पर एपिसोड 33 खत्म हो जाती है।